हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका एक नए ब्लॉग में। आज आप ऐसे ऐसे चीज़ों को देखने वाले हैं जो पहले कभी भी कोई भी चैनल वाले नहीं दिखाएंगे, कोई भी आपको नहीं बताएगा उस तरह। आज हम आपको ले चलेंगे अपने जंगल में, जहाँ पे आपको बहुत सारी अनोखी अनोखी चीज़ें देखने के लिए मिलेगा, जैसे 200 साल पुराना ped और भी बहुत सारे नदी वगैरह सब कुछ और देखने वाले हैं। ये ब्लॉग बहुत ही खास होने वाला है और ये बहुत ही अच्छा होने वाला है। आप ब्लॉग में बने रहें। हम इस ये वाला खेत जो कि इस साल ऐसे ही रह गया बारिश की वजह से, जो कि इस साल पानी उतना अच्छा से पड़ा नहीं, जिस कारण से ये इतना खाली खाली ही लग रहा है। गाइस आप देख सकते हैं ये वाला पेड़ कितना लंबा है, देखिए। एक दिन आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा कि इस पे भी चढ़ के आपको दिखाएंगे कि कैसा दिखता है। गाइस यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पर खजूर का वृक्ष एकदम भरी बड़ी मात्रा में है, बहुत सारे पेड़ हैं और सब में हम लोग देखने वाले हैं कि आगे इसको कैसे छिला जाता है, कैसे इसमें रस आएगा और किस तरह से अपना जीवन यापन इसी पेड़ों के सहारे करते हैं। तो इस बने रहिए इस ब्लॉग में और देखते रहिए, आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। गाइस ये वाला जो पेड़ दिख रहा है ना, ये वाला, ये वाला बहुत दिन पुराना पेड़ है, बहुत दिन, लगभग मेरे दादाजी के टाइम का ही है। जब वे छोटे थे तो भी इसी तरह के थे और हम जब छोटे हैं तब भी इसी टाइप का अभी भी दिख रहा है। इसमें कुछ भी चेंजिंग नहीं आया तब से लेकर अभी तक, ऐसे ही विशाल का विशाल पेड़ ऐसे का ऐसे ही है, जैसा कि देख सकते हैं। गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये वाला पेड़ जो कि आज सुबह सुबह ही हम लोगों ने, हम लोगों ने नहीं, मैंने ही सिर्फ, क्योंकि ये सारा काम हम मेरा ही है और हम ही करते हैं, बाकी सारा काम मिलके हर कोई करता है। जैसे कि देख सकते हैं ये भी छिला जा चुका है और आने वाले ब्लॉग्स में आपको देखने के लिए मिलेगा कि कैसे छिला जाता है, कैसे हो जाता है। गाइस ये जो दिख रहा है ना, ये करीब 15-20 दिन के बाद इससे जूस निकलना स्टार्ट हो जाएगा। और गाइस एक और ख़ास बात आपको बताएं, ये वाला जितने जितने बार ये वाला बना हुआ है ना, ये वाला, ये वाला जैसे ऐसे ऐसे हार्ट के शेप में, दिल वाला शेप में, उतने बार वहाँ से निकल चुका है ताड़ी। और इस तरह के आप देख सकते हैं कितना कितना है। और इस तरह का आपकी बार लगा के 1 2 3 4 5 6, अब की बार सातवां साल है गाइस। अब जैसा कि देख सकते हैं कितना अच्छा दिखने में लग रहा है ना। वो मौसम थोड़ा ख़राब है इसलिए थोड़ा ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, नहीं तो दूर से ही चमकेगा इस तरह का पेड़ छिलाया हुआ। गाइस इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ, मिलते हैं नए वीडियो में नए अंदाज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ गाइस, आप थोड़ा सपोर्ट कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक और शेयर सब्सक्राइब से आपका तो कुछ नहीं जाए, लेकिन आपका ये बहुत बड़ा एहसान रहेगा मुझ पर हमेशा के लिए। और हाँ, आप लोग हर सब्सक्राइबर मेरी फैमिली का एक हिस्सा है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।